Hi everyone, this is Bharti and welcome to my channel Dream Maths. आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं 3.7, बहुत अच्छे तरीके से, बहुत इजी एक्सरसाइज है। मुझे पता है आप सोच रहे हो मैम ऑप्शनल एक्सरसाइज है, क्या ये भी करनी होती है कि हम छोड़ सकते हैं? इसको छोड़ना नहीं है, इसको अच्छे से करना है। एनसीईआरटी का कोई भी एग्जाम्पल, कोई भी एक्सरसाइज आपने नहीं छोड़नी है। और इतना ईजी, इसमें कोई नया टॉपिक थोड़ी ना आ रहा है। जितना आपने 3.1 से 3.6 में पढ़ा है उसी को रिवाइज कर रहे होंगे और इतने अच्छे से क्लियर कर दूंगी, कोई दिक्कत नहीं आने दूंगी। ठीक है, 3.7 के 5 क्वेश्चन आज करेंगे, बाकी 8 क्वेश्चन है, 3 क्वेश्चन कल करने वाले हैं। ठीक है, तो फटाफट से जाओ, बुक लेके आओ, नोटबुक लेके आओ, सो that हम साथ साथ काम कर पाए। ठीक है, फटाफट से स्टार्ट करें फिर। चलो फिर करते हैं स्टार्ट। बहुत सिंपल है, ध्यान से देखना। The ages of two friends Annie and Biju are differ by 3 years. दो फ्रेंड्स है एनी और बीजू, उनमें कितने का डिफरेंस है? 3 इयर्स का डिफरेंस है। हमें तो पता हम क्या करते हैं, फटाफट लास्ट लाइन पे आके चेक कर लेते हैं हमें निकालना क्या है, फिर उसके अकॉर्डिंग एक्स वाई लेके हम चलते हैं तो हमें स्टेटमेंट जल्दी समझ आती है। चले फिर find the ages of Annie and Biju. Last line में लिखा है कि एनी और बीजू की आपको एजेस बतानी है, तो एक को एक्स ले लेते हैं, एक को वाई, फिर स्टेटमेंट पढ़ेंगे, इक्वेशंस फटाफट से बनेंगे। करें स्टार्ट, ले लेते हैं फिर। लेट एनीज एज भी क्या ले लेते हैं, एक्स ईयर्स ले लेते हैं, और यहाँ पे बीजूज एज क्या ले लेते हैं, दैट इज वाई है। साथ साथ स्टेटमेंट पढ़ेंगे, साथ साथ इक्वेशन बनाएंगे। अगर एक बार एक्स वाई ले लिया ना, क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाता है। अब ages of two friends differ by 3 years, दोनों की एज में कितने का डिफरेंस है, 3 इयर्स का डिफरेंस है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं that is x minus y is equals to 3। दोनों की एज में 3 का डिफरेंस है, डिफरेंस का मतलब होता है माइनस, तो मैंने एक्स माइनस वाई क्या ले लिया, 3 ले लिया, इसमें कोई दिक्कत। एनी और बीजू की एज का ही 3 डिफरेंस है ना, देखो, तो मैंने एनी और बीजू की एज का डिफरेंस 3 ले लिया, एक्स माइनस 3। आगे देखो, Annie's father Dharam is twice as old as Annie, तो धर्म्स एज ले लेते हैं। धर्म्स एज कितनी है देखो, twice as that of Annie. Annie की एज एक्स है तो उसके फादर की एज कितनी है, टू एक्स ईयर्स हो जाएगी। ये चीज समझ आई। उन्होंने कहा कि एनी के फादर की डबल एज है एनी से, उनका नाम धर्म है, तो धर्म्स एज कितनी हो जाएगी, टू एक्स ईयर्स। ये चीज क्लियर है। आगे देखो क्या लिखा है, आगे लिखा है एंड बीजू इज ट्वाइस, ये जो बीजू है वो ट्वाइस है कैथी के, उसकी सिस्टर है ना कैथी, उसके ट्वाइस। हम कुछ नहीं कर रहे, हम स्टेटमेंट पढ़ते जा रहे हैं, साथ साथ चीजें लिखते जा रहे हैं। धर्म की एज बताई, अब आगे कह रहे हैं बीजू की एज ट्वाइस है कैथी के, बीजू की एज कितनी है, वाई, ट्वाइस इंटू कैथी, यहाँ पे 2 मल्टीप्लाई और इधर आगे क्या हो जाएगा, डिवाइड वाई बाई 2, मतलब कैथी की एज कितनी होगी, वाई बाई 2 ईयर्स। समझ आई चीज? सबकी हम एक एक करके एज निकालते गए। यहाँ पे धर्म्स की एज टू एक्स ईयर्स है और कैथीज की एज कितनी है, वाई बाई 2 ईयर्स है। आगे देखो, the ages of Kathy and Dharam differ by 30 years, इन दोनों की एज 30 ईयर्स से डिफरेंस हो रही है। अब यहाँ पे पहले मैंने एक्स लिखा था, तो यहाँ पे भी मैं इनकी एज के डिफरेंस में पहले एक्स लिखूंगी, two x minus y by two is equals to 30। उन्होंने कहा है धर्म और कैथी की एज में 30 का डिफरेंस है, तो two x minus y by two मैंने 30 लिख दिया। This is the first equation, this is the second equation. Clear हुई बात? तो स्टेटमेंट देख के डरने से कोई फायदा नहीं, पेपर में आ गया वहां पे थोड़ा ना कहोगे एग्जाम में कि मैम ये तो ऑप्शनल से क्वेश्चन आ गया हमने अटेम्प्ट करते। क्वेश्चन किसी भी टाइप का आ सकता है, आपको बस स्टेटमेंट को अच्छे से समझना है। जो जो स्टेटमेंट कहती गई मैं वही वही लिखती गई, मुझे मेरी दो इक्वेशंस मिल गई। क्लियर है, इसमें कोई दिक्कत? आप स्टेटमेंट को बार बार पढ़ना, आपको अच्छे से समझ आएगा। अब इन दो इक्वेशंस को कैसे सोल्व करना है वो देखते हैं। X माइनस वाई क्या है, 3 है, और क्या आया था two x minus y by two क्या आया था, दैट इज 30। ये तो ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट इक्वेशन है। इसको एलसीएम लेते हैं। अब एलसीएम लेते हैं four x minus y by two is equals to thirty, ये टू उधर चला जाएगा, four x minus y is equals to sixty. This is the second equation. First equation x minus y equal to 3, second equation four x minus y is equals to sixty. इसमें कोई दिक्कत, बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे y का भी कोफिशिएंट 1 है, यहाँ पे भी 1 है, दोनों के सेम है, बस साइन चेंज करते हैं काम बन जाए, क्योंकि माइनस वाई माइनस वाई तो कैंसिल नहीं हो सकता ना, साइन चेंज करेंगे तभी कैंसिल होगा। मैंने साइन चेंज किया, plus minus minus four x में से 1 गया दैट इज थ्री एक्स, लेकिन नेगेटिव का इज इक्वल्स टू यहाँ क्या आएगा माइनस फिफ्टी सेवन, माइनस से माइनस कैंसिल, एक्स की value fifty seven upon three, three one the three, three nine the twenty seven, x की वैल्यू क्या आ गई 19 आ गई। इसी के क्वेश्चन में डाल दो 19 माइनस वाई 3, माइनस वाई क्या आएगा 3 माइनस नाइनटीन, वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी 16, तो x 19 आया y 16, इसका मतलब जो एनिस की एज है दैट इज 19 इयर्स। पूरा लिख के आना है अपने एग्जाम में, किस चीज की जल्दी है, नंबर लेंगे ना हम पूरे पूरे। एंड नेक्स्ट क्या है, बीजूस की एज कितनी आने वाली है, दैट इज 16 years. Super easy super simple, बहुत अच्छे से क्लियर है चीज, सिंपल है ना, बस आपको डरना नहीं है। लास्ट में आके देख लो पूछ क्या रहे हैं, एनी और बीजू की एज एक्स वाई ले लो, फिर स्टेटमेंट के साथ साथ चलते जाओ, वहां पे नोट करते जाओ, इक्वेशंस बनती जाए। क्लियर है चीज, चलें आगे, है ना सिंपल। आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो ये भी बहुत ईजी है, लेकिन ध्यान से समझना, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। क्या कहते हैं, one says give me a hundred I shall become twice as rich as you. ये दो फ्रेंड्स हैं ए एंड बी। ए ने बी को कहा कि तुम मुझे 100 रुपीज दो, मैं तुमसे डबल रिच हो जाऊंगा, ठीक है। द अदर रिप्लाईज, बी वाले ने क्या बोला, इस फ्रेंड ने क्या बोला, कहता तुम मुझे 10 रुपीज दो, मैं तुमसे 6 टाइम्स रिच होके दिखाऊंगा। तो मुझे 10 रुपीज दो, ये बोलता है कि 10 रुपीज दे दो, मैं तुमसे 6 टाइम्स रिच हो जाऊंगा। Tell me what is the amount of their capital. कहते ठीक है, ले दे के तो ये रिच हो रहे हैं, आप मुझे ये बताओ कि इनके पास एक्चुअली अपने कितने पैसे हैं, ये निकालना है हमने। तो एक को एक्स ले लेते हैं, एक को वाई, और फिर इक्वेशंस बनाते हैं, आंसर आएगा। समझे, बहुत इजी क्वेश्चन। देखो क्या है, let the amount the first friend have, amount the first friend have कितना लिख दे, दैट इज Rupees x. Similarly let the amount the second friend has is equals to rupees y. ये चीज क्लियर है। आप ध्यान से समझना, इसके पास x रुपीज है, इसके पास कितने हैं, y रुपीज है। अब स्टेटमेंट पढ़ते हैं, कितने अच्छे से समझ आएगी। देखो, give me a hundred friend I shall be then become twice as rich as you. X कह रहा है मुझे हंड्रेड रुपीज दे दो, दे दिए x को हंड्रेड, x को हंड्रेड दिए तो y में से हंड्रेड जाएंगे, है ना। देखो x को कितने चाहिए, x ने कहा मुझे हंड्रेड रुपीज दो, y कहता है ठीक है, अगर x हंड्रेड ले रहा है तो x प्लस हंड्रेड हो जाएगा, क्योंकि y दे रहा है तो यहाँ पे y माइनस हंड्रेड हो जाएगा। उसने क्या कहा था, I shall become twice as rich as you. जो ये x वाला है ये ट्वाइस रिच हो रहा है y वाले के, तो x plus hundred is equal to twice y minus hundred. ये फर्स्ट इक्वेशन क्लियर है, बहुत सिंपल है। x ने हंड्रेड रुपीज लिए हैं तो इसमें प्लस हंड्रेड होगा, y ने दिए हैं तो माइनस हंड्रेड होगा। उसने कहा था ट्वाइस रिच हो रहा हूं तो x plus hundred is equal to twice y minus hundred हो गया। ये चीज क्लियर है, बहुत सिंपल है, समझ आई चीज। आगे देखो, द अदर रिप्लाइज, अब y ने क्या बोला, if you give me ten, y कह रहा है मुझे टेन रुपीज दे दो, y ने टेन रुपीज ले लिए। आगे देखो, I shall six time rich as you, अगर y टेन रुपीज ले रहा है तो x ने अपने टेन रुपीज दिए तभी उसने लिए ना, x माइनस टेन हुआ होगा। वो कह रहे हैं मैं तुम्हारे सिक्स टाइम्स रिच हो जाऊंगा, मतलब y plus ten is equals to six into x minus ten. ये चीज क्लियर है। स्टेटमेंट पढ़ते जाओ और इक्वेशंस बनाते जाओ। पहले अगर आपने ठीक से एक्स वाई ले ली फिर आप स्टेटमेंट्स इक्वेशंस बहुत अच्छे से बना सकते हो। क्लियर होगी चीज, मैं एक बार और इसे बता रही हूँ, उसके बाद हम दो इक्वेशंस को सॉल्व करने वाले हैं क्वेश्चन टाइम। ध्यान से समझना। यहाँ पे दो फ्रेंड्स हैं, मैंने कहा कि एक के पास पहले एक्स रुपीज हैं, दूसरे के पास कितने हैं, वाई रुपीज है। आगे देखो, वो कहता है I shall then become twice as rich as you. A ने कहा तुम मुझे हंड्रेड रुपीज दो, मैं तुमसे डबल रिच हो जाऊंगा। अब ए ने हंड्रेड ले लिए, एक्स प्लस हंड्रेड हो गया, वाई ने दिए तो वाई माइनस हंड्रेड होगा। ए कह रहे हैं मैं तुम्हारे ट्वाइस रिच हो जाऊंगा, तो x plus hundred is equals to twice y minus hundred. ये चीज क्लियर हुई। अब आगे देखो, आगे क्या कह रहे हैं, द अदर रिप्लाईज। अदर रिप्लाईज का तो दूसरे ने क्या कहा, एक्स ने तो हंड्रेड रुपीज ले लिया, वाई ने क्या कहा, वो कहता है मुझे टेन रुपीज दो, वाई ने टेन रुपीज लिए, वाई ने लिए हैं तो एक्स का माइनस टेन हो जाएगा, लिख दिया यहाँ पे। वो कह रहे हैं वाई सिक्स टाइम्स रिच हो जाएगा, तो y is equals to six times x minus ten. ये दोनों इक्वेशंस क्लियर है। अब इनको सॉल्व करें, एक्स वाई की वैल्यू निकालेंगे, हमें पता लग जाएगा कि फर्स्ट फ्रेंड के पास मतलब इसके पास कितने पैसे हैं और इसके पास एक्चुअली में है कितने पैसे, लेने देने से पहले एक दूसरे को। ठीक है, करें स्टार्ट, चलो करते हैं फिर। मेरे पास बना है x minus hundred is equals to twice y minus hundred. इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं। That will be x plus hundred is equals to two y minus two hundred, x minus two y plus three hundred is equals to zero. ये फर्स्ट इक्वेशन बन जाएगी, राइट। अब सेकंड देखते हैं। सेकंड में क्या लिखा था मैंने, y plus ten is equals to six x minus ten. यहाँ पे क्या बनेगा, y plus ten is equals to six x minus sixty. ये क्या बन जाएगा, that is zero is equals to six x minus y minus sixty minus ten, That is six x minus y minus seventy equal to zero. ये मेरे पास बन गई सेकेंड इक्वेशन। इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करके हम सोल्यूशन निकालेंगे। X minus two y plus three hundred equal to zero and six x minus y minus seventy equal to zero. मैं इसको सेम बनाने के लिए वन से मल्टीप्लाई कर रही हूँ, इसको टू से, ताकि y के कोफिशिएंट सेम बन जाए। आप x के कोफिशिएंट भी सेम बना सकते हो सिक्स से मल्टीप्लाई करने पर, पर मुझे छोटा नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है क्योंकि जल्दी कैलकुलेशन हो जाए, तो मैं y के कोफिशिएंट सेम बना रही हूँ। That will be x minus two y plus three hundred और यहाँ पे ट्वेल्व एक्स आ जाएगा माइनस टू वाई और यहाँ पे minus one forty equal to zero. Sign change करने पड़ेंगे क्योंकि minus two y minus two y तो कैंसिल नहीं होंगे, साइन चेंज करूंगी, यहाँ प्लस यहाँ प्लस, यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस। ट्वेल्व में से वन गया, that will be eleven x, कहाँ का माइनस का, ये कैंसिल हो जाएगा, plus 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 three hundred that will be four forty is equals to zero. बहुत सिंपल है। आगे क्या बनेगा, जल्दी से x की वैल्यू बता दो मुझे जल्दी से। That will be eleven x is equals to four forty. यहाँ से x की वैल्यू क्या आ जाएगी, four forty upon eleven, that is forty. तो x की वैल्यू क्या आ गई, फोर्टी आ गई। अब इसी को एक इक्वेशन में डाल दो, चाहे फर्स्ट में चाहे सेकंड में, मैं इसमें ही डाल रही हूँ। दैट इज, डाल दे वैल्यू फटाफट से, y की बता दो मुझे, जल्दी से निकाल लो। x minus two y first में डाल दो, that will be forty minus two y plus three hundred equal to zero. यहाँ पे क्या आ जाएगा, forty plus that will be three forty minus two y equal to zero. यहाँ पे minus two y is equals to minus three forty and y की वैल्यू थ्री फोर्टी अपॉन टू। यहाँ पे two one the two, two seven the fourteen, zero. Y के पास कितने हैं, वन सेवेंटी। क्लियर हुई कैलकुलेशन, बहुत सिंपल है। मतलब फर्स्ट फ्रेंड के पास कितने पैसे थे, दैट इज रुपीज फोर्टी, और सेकंड फ्रेंड के पास वन सेवेंटी। इसके पास वन फोर्टी रुपीज हैं और इसके पास वन सेवेंटी रुपीज हैं। हमने इनकी इनिशियल कैपिटल बता दी, मतलब इनके पास स्टार्टिंग में कितने पैसे हैं एक दूसरे को लेने देने से पहले, ये हमने अमाउंट बता दिया। क्लियर है क्वेश्चन, सुपर डुपर इजी है। स्टेटमेंट्स को पढ़ के आपको बनानी आनी चाहिए क्वेश्चंस, वो एक दो बार प्रैक्टिस करते हो बन जाते हैं। चले आगे, हो गए क्वेश्चन क्लियर। चले चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सुपर डुपर इजी क्वेश्चन है, ये भी ध्यान से समझना। कहते हैं train covered a certain distance at a uniform speed. Train cover करे कुछ डिस्टेंस को, आगे बताया हुआ है ट्रेन ऐसे करेगी तो क्या टाइम लगेगा, ये सब पढ़ेंगे। सबसे पहले फटाफट लास्ट लाइन पे आ जाते हैं, find the distance covered by the train. Distance निकालो जो ट्रेन ने कवर करना है। ये कुछ क्वेश्चन अजीब है। क्यों अजीब है? हर क्वेश्चन में ना मुझसे एंड में दो चीजें पूछी जाती हैं, जैसे स्पीड ऑफ ट्रेन पूछेगा तो फिर टाइम भी पूछ लेगा, या फिर बोट की स्पीड पूछ रहा है तो स्ट्रीम की स्पीड भी पूछ लेगा, दो फ्रेंड्स के पैसे पूछ लेगा। हर क्वेश्चन में दो चीजें पूछी जाती है, तभी तो मैं एक को एक्स लेती हूँ, एक को वाई लेती हूँ। ये कुछ गड़बड़ है, मुझसे सिर्फ और सिर्फ डिस्टेंस पूछ रहे हैं, इतने शरीफ कैसे हो गए, एक ही चीज पूछ रहे हैं। बहुत सिंपल सी चीज है, ध्यान से देखो।
डिस्टेंस कैसे निकलता है? Speed is equals to distance upon time, हमें अच्छे से पता है। ये टाइम इधर मल्टीप्लाई हो जाता है, मतलब डिस्टेंस कैसे निकलेगा? स्पीड इंटू टाइम करके। मतलब वो डिस्टेंस तो पूछ रहे हैं, लेकिन हमें कैसे निकालेंगे? पहले हम स्पीड निकालेंगे, टाइम निकालेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ही हम डिस्टेंस बता पाएंगे। तो क्वेश्चन पूछने वाले ने क्या हेरफेर किया? ये हेरफेर करा कि बोला तो सिर्फ डिस्टेंस है, लेकिन अभी भी हमें दो ही चीजें निकालनी पड़ेंगी डिस्टेंस के लिए, क्या? स्पीड एंड टाइम। उसने डायरेक्टली नहीं कहा स्पीड टाइम निकालो, उसने कहा डिस्टेंस निकाल दो। मतलब हमें खुद सोचना है कि डिस्टेंस स्पीड इंटू टाइम करके निकलेगा। तो मैं पहले स्पीड एक्स ले लूंगी, टाइम वाई ले लूंगी, पूरा क्वेश्चन करूंगी, जो आंसर्स आएंगे उनको मल्टीप्लाई करके मुझे डिस्टेंस मिल जाएगा। क्लियर हुई ये चीज? बहुत सिंपल चीज है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। करें फिर, तो इसमें हम किसको लेंगे एक्स वाई? स्पीड को और टाइम को, क्योंकि डिस्टेंस निकालने के लिए मुझे स्पीड चाहिए और टाइम चाहिए। करें स्टार्ट, फिर लिख लेते हैं लेट द स्पीड ऑफ, किसकी स्पीड की बात हो रही है? ट्रेन की स्पीड की बात हो रही है। Let the speed of train is x kilometre per hour. आप क्वेश्चन से डरना नहीं, हमने maths बनाया है, मतलब हमारे जैसे किसी इंसान ने maths बनाया है, maths ने नहीं हमें बनाया। तो हर क्वेश्चन से आपको डरना नहीं है, क्वेश्चन को समझना है अच्छे से, ठीक है। Let the speed of, speed होगी ना, आप स्पीड के बाद टाइम लेंगे। Let the time of train is is equals to y hours. मैंने एक एक्स ले लिया स्पीड, वाई टाइम ले लिया, ठीक है। अब स्पीड ये टाइम ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा, इससे जल्दी से बता दो। Distance is equals to speed into time, that is x y. Distance क्या हो गया? एक्स इंटू वाई। ये चीज क्लियर है, बहुत सिंपल है। एक्स वाई किलोमीटर लिख लो, क्लियर होगी चीज। आप स्टेटमेंट पढ़ते हैं, देखते हैं स्टेटमेंट पढ़ने से और इक्वेशन बनाने से कौन रुकता है। मैं बहुत सिंपल है, ध्यान से देखो। A train covered a certain distance at a uniform speed. बहुत अच्छी बात है, डिस्टेंस कवर कर रही है train. If the train would have been 10 kilometre faster, अगर ट्रेन की स्पीड 10 किलोमीटर से बढ़ा दी जाए, बढ़ा देते हैं, पहले स्पीड x थी, अब कितनी हो जाएगी? x प्लस 10। आगे देखो, it would have taken 2 hours less than the scheduled time. जितने बजे उसने पहुंचना था ना, उससे 2 घंटे पहले ही पहुंच जाएगी। उसने y आवर्स में पहुंचना था, उससे 2 घंटे पहले पहुंच रही है, तो y माइनस टू रहेगा। क्लियर होगी जी? स्पीड 10 से बढ़ रही है, टाइम 2 से कम हो रहा है। ये स्पीड है, ये क्या है? टाइम है। स्पीड इंटू टाइम क्या होता है? डिस्टेंस। डिस्टेंस तो एक्स वाई ही रहेगा ना। मेरी बात सुनो, चाहे आप जल्दी पहुंच रहे हो घर, चाहे लेट पहुंच रहे हो, डिस्टेंस तो कम नहीं होता, डिस्टेंस तो उतना ही रहता है। तो चाहे ट्रेन की स्पीड बढ़ रही है, टाइम कम ले रहा है, डिस्टेंस तो उतना ही रहेगा। तो x plus ten into y minus two is equals to x y. This is speed, this is time and this is distance. ये बात समझ आ गई, बहुत सिंपल सी चीज है। ये हमें दे देगा फर्स्ट इक्वेशन। अब आगे बढ़ते हैं। If the train were slower by 10 kilometre per hour, कहते हैं अगर ट्रेन की स्पीड 10 से कम हो रही है, पहले कितनी थी x, 10 से कम कर दी। आगे देखो, it would have taken 3 hours more, वो 3 घंटे ज्यादा लेगी, पहले y ले रही थी, अब 3 घंटे ज्यादा लेगी, डिस्टेंस तो उतना ही रहेगा x y. This is speed, this is time and this is distance. ये चीज क्लियर होगी। This will give you the second equation. ये आपको स्टेटमेंट से इक्वेशन बनानी आ गई, बहुत सिंपल है। आपने स्पीड इनटू यहाँ पे टाइम डिस्टेंस के इक्वल करना है। अगर आपको ये फॉर्मूला पता है, चाहे वो आपको डिस्टेंस निकालने को कह दे, चाहे टाइम कह दे, चाहे स्पीड, आप इससे फॉर्मूला अलग अलग बना सकते हो। ये टी इधर डिवाइड होता है, इधर जाके क्या हो गया, मल्टीप्लाई, इसलिए डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम होता है। इसी से हमने ये इक्वेशंस बनाई है। अब इन इक्वेशंस को अच्छे से सॉल्व करके एक्स वाई की वैल्यू निकालेंगे, हमें हमारा डिस्टेंस मिल जाएगा। यहाँ तक क्लियर है, बहुत आराम से चीजें क्लियर किया, स्टेटमेंट पढ़ते जाओ और इक्वेशंस बनाते जाओ। अब करते हैं इसको सोल्व। मेरे पास क्या क्या बनी देखो, x plus ten y minus two is equals to x y, ये पहली बनी थी, और यहाँ पे x minus ten y plus three is equals to यहाँ पे क्या बनेगी, दैट इज एक्स वाई। मैं स्टेटमेंट देख के डायरेक्टली इक्वेशंस बना पाती हूँ प्रैक्टिस से, आप भी कर पाओगे जब प्रैक्टिस करोगे। क्लियर है। अब इसमें क्या करेंगे, x y minus two x plus ten y minus twenty is equals to x y. सब कुछ लेफ्ट हैंड साइड ले आओ, इधर जीरो कर दो। X y minus two x plus ten y minus twenty minus x y, ये प्लस इधर आके माइनस हो गया, ये कैंसिल हो गया। That will be minus two x plus ten y minus twenty equal to zero. ये बन गई आपके पास इक्वेशन। अब इससे बनाते हैं, x y plus three x minus ten y minus thirty equal to x y. X y इधर ले आओ, that will be x y plus three x, यहाँ पे आप ले आओगे, इसे बहुत सिंपली ला सकते हो, यहाँ पे लिख दिया, ये कैंसिल हो गए, ये क्या बनेगा, three x minus ten y minus thirty equal to zero. That's it, this is the first equation and this is the second equation. इसको स्टार्स लगा लो, पहले हम फर्स्ट सेकंड नेमिंग दे चुके हैं, इसको one star two star naming. अब इनको सॉल्व करना बहुत ईजी, देखो कैसे सॉल्व करेंगे, जल्दी से एलिमिनेशन लगाओ, कोई भी मेथड सब्स्टिट्यूशन आप कर सकते हो। मैं कौन सा मेथड करूंगी जल्दी से बता दो, मैं करूंगी that is elimination method. Minus two x plus ten y minus twenty equal to zero, यहाँ पे three x minus ten y minus thirty equal to zero. तो बहुत अच्छे से होगा, देखो ये प्लस माइनस कैंसिल हो गए, यहाँ पे क्या आएगा, एक्स आ जाएगा, यहाँ पे minus fifty equal to zero, x की वैल्यू कितनी आ गई, फिफ्टी आ गई। अब किसी एक इक्वेशन में डाल दो, देखो फर्स्ट इक्वेशन में डाल रही हूँ minus two x plus ten y minus twenty equal to zero, x की वैल्यू क्या डालेंगे, फिफ्टी डालेंगे, plus ten y minus twenty equal to zero, that will be minus hundred plus ten y minus twenty equal to zero, ten y minus one twenty zero, y की वैल्यू क्या आएगी, one twenty upon ten, that is twelve आ जाएगी। एक्स फिफ्टी वाई क्या आया, ट्वेल्व आ गया। अब x fifty y twelve clear हो गया, x fifty y twelve, x था क्या, that is speed of train, मतलब स्पीड क्या है ट्रेन की, that is fifty kilometre per hour. और टाइम टेकन कितना लिया, time taken by train, that is y hours. Clear होगी चीज। मुझे क्या पूछा था, डिस्टेंस। डिस्टेंस क्या होता है, speed into time. Speed fifty time twelve, that is six hundred kilometre will be the distance. Super duper easy question. बस आपको आराम से स्टेटमेंट को समझ के इक्वेशंस पे आना है। वो आप अगर यहाँ पे आराम से ध्यान से समझ लेना, एग्जाम्स तक नहीं भूलने वाले, फाइनल एग्जाम्स तक भी अगर आपने ध्यान से चीजें समझी। क्लियर है चीजें, बहुत सिंपल है। चले आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो। नेक्स्ट क्या कहता है, नेक्स्ट बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी। कहता है the students of a class are made to stand in a row. मतलब स्टूडेंट्स जो है ना क्लास के, उनको रो में खड़ा किया गया। Three students are extra in a row, there would be one row less. ये अब हम पढ़ लेंगे, लास्ट में देखते हैं चाहिए क्या। Find the number of students in the class. मुझे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकालने हैं क्लास में कितने। अच्छा एक चीज बताओ, बहुत सिंपल सी चीज है, हम तो हमेशा यही करते हैं ना, पहली लाइन पढ़ते हैं और लास्ट पे आ जाते हैं कि पूछ क्या रहे हैं, ताकि हम एक्स वाई ले पाए और जल्दी से इक्वेशंस बना पाए, राइट। उसने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पूछ लिए, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बस एक ही चीज पूछ रहा है, एक्स किसको ले वाई किसको ले। फिर इसने अपना एक काम किया, हमें डायरेक्टली नहीं बताया एक्स किसको लेना है वाई किसको लेना है, बस नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पूछ लिए। अब एक बात बताओ, आप ध्यान से देखो इस रो में कितने स्टूडेंट्स खड़े हैं, सिक्स स्टूडेंट्स। आप देख लो one two three four five six, इनके स्लीव से काउंट कर लो कितने स्टूडेंट्स हैं, सिक्स स्टूडेंट्स हैं। इसमें भी कितने स्टूडेंट्स हैं, सिक्स स्टूडेंट्स हैं। टोटल स्टूडेंट्स कितने हो गए, आपको मैम सिक्स इंटू टू ट्वेल्व कर लो, है ना। एक रो में जितने स्टूडेंट हैं इनटू नंबर ऑफ रोज से मल्टीप्लाई करके टोटल स्टूडेंट्स मिल जाएंगे ना। एक रो में मान लो सिक्स स्टूडेंट्स हैं और मेरे पास तीन रोज हैं, आप कितने स्टूडेंट्स बता दोगे मैम एटीन स्टूडेंट्स हैं। मतलब आपके पास पता लग जाए नंबर ऑफ रोज और एक रो में स्टूडेंट कितने हैं ये पता लग जाए तो आप टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकाल सकते हो, राइट। मतलब अगर मुझे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्लास में निकालने हैं तो मुझे एक तो ये बता दो number of student in one row कि एक रो के अंदर कितने स्टूडेंट है, बस मुझे ये बता दो, और मुझे टोटल नंबर ऑफ रोज बता दो। अगर मुझे ये पता लग गया तो मैं टोटल नंबर स्टूडेंट्स निकाल जाऊंगी। ये बात समझ आती है, ये बात क्लियर है, बहुत सिंपल सी चीजें है। एक रो में अगर सिक्स है और दो रोज हैं तो टोटल ट्वेल्व स्टूडेंट्स होंगे ना। हमें एक रो में बता दो कितने बच्चे हैं और टोटल रो बता दो, बता देंगे टोटल स्टूडेंट्स। यही हमने करना है। तो अगर उन्होंने हमसे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पूछे हैं तो हम number of student in a row निकालेंगे, टोटल नंबर ऑफ रोज निकालेंगे, जो आंसर आएगा उससे हमें टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पता लग जाएंगे। ये चीज क्लियर है, बहुत सिंपल सी चीजें हैं। तो ले लेते हैं, let the number of student in a row, number of student एक रो में कितने हैं मान लो दैट इज एक्स, ठीक है, और आगे मानते हैं that is the number of rows मान लेते हैं, let the number of row is equals to y, number of rows कितनी है वाई। मेरे पास एक्स आ जाएगा, वाई आ जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करके मुझे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मिल जाएंगे। अब एक चीज और ध्यान से देखो, अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मैंने एक्स लिए एक रो में, रो मैंने वाई लिए है, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने होंगे मुझे ये बताओ। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने होंगे, एक्स वाई होंगे ना, अभी मैंने समझाया है ना, जितने एक रो में स्टूडेंट खड़े हैं इनटू नंबर ऑफ रोज पता लग गई तो मैं टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकाल सकती हूँ इनको मल्टीप्लाई करके, तो total number of students X Y होंगे। ये चीज क्लियर है। अब पढ़ते हैं स्टेटमेंट, क्या कह रहे हैं, the student of a class are made to stand in a row, ठीक है, रो में खड़ा करना है। If 3 students are extra in a row, अगर 3 स्टूडेंट्स एक्स्ट्रा हैं रो में, मैंने कितने लिए एक्स, वो कह रहे हैं 3 एक्स्ट्रा है, मतलब एक्स प्लस 3 हो जाएगा। आगे देखो, there would be 1 row less, एक रो लेस हो जाएगी, मतलब y थी पहले, आप एक रो लेस कर रहे हैं तो y माइनस वन हो जाएगी, is equals to total number of student. आप चाहे बच्चों को एक रो ज्यादा बनाओ, एक रो कम करो, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तो सेम रहने वाले हैं। तो अगर x प्लस थ्री, तीन बच्चे बढ़ रहे हैं, एक रो कम हो रही है, तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तो एक्स वाई ही रहेंगे। तो x plus three into y minus one equal to X Y, इसमें कोई दिक्कत। जैसे लास्ट क्वेश्चन में डिस्टेंस सेम रह रहा था, हम एक्स वाई लिख रहे थे, यहाँ पे total number of student same रहने वाले हैं तो हम एक्स वाई लिख रहे हैं। आगे देखो, if 3 students are less in a row, अगर 3 स्टूडेंट्स कम हो गए मतलब x माइनस थ्री हो गया, there would be 2 rows more, 2 रोज और मिल जाएंगी। पहले कितनी है y, 2 रोज और मिल रही है मतलब y प्लस टू। आगे देखो, find the number of students in the class, ये भी इक्वल टू एक्स वाई आएगा क्योंकि number of students in a row into number of row तो हमें टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट ही देते हैं ना। तो this is the first equation, this is the second equation, इसमें कोई दिक्कत, आराम आराम से चीजों को समझते जाओ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। क्लियर होगी चीज। आप यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट लिख रहे हो, यहाँ पे नंबर ऑफ रोज लिख रहे हो, इनको मल्टीप्लाई करके तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट ही मिलने वाले हैं ना, तो इक्वल टू एक्स वाई आएगा। इन दो इक्वेशन को सोल्व करके हमें एक्स वाई मिलेंगे, जिसे मल्टीप्लाई करके हम टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकालने वाले हैं। क्लियर है चीज, करें आगे, बहुत सिंपल है। अब ध्यान से देखो, पहली इक्वेशन क्या बनी, x plus three y minus one equal to X Y, ये पहली इक्वेशन थी। यहाँ पे x minus three y plus two is equals to that is X Y, second equation थी। अब इनको सॉल्व करते हैं और अपने एक्स वाई की वैल्यू निकालते हैं। जल्दी से निकालो मेरे से भी पहले, that will be X Y minus x plus three y minus three is equals to X Y. X Y से एक्स वाई कैंसिल, आप माइनस ला के इधर कर सकते हो, that will be minus x plus three y minus three equal to zero. ये एक इक्वेशन बन गई। यहाँ पे X Y plus two x minus three y minus six is equals to X Y, X Y से X Y cancel, two x minus three y minus six equal to zero, this is the second equation. चले आगे, अब यहाँ लिखते हैं minus x plus three y minus three zero and minus two x plus two x minus three y minus six equal to zero. ये तो बहुत अच्छी बात हुई, थ्री वाई कैंसिल हो गए यहाँ पे। आगे देखो, ये बनेगा एक्स और ये बनेगा minus nine equal to zero. X की वैल्यू क्या आ गई, नाइन आ गई। किसी एक इक्वेशन में डाल देते हैं, फर्स्ट वाले में डाल दें, डाल देते हैं, that is minus x minus nine plus three y minus three equal to zero, three y minus twelve equal to zero, Y की वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। एक्स नाइन आ गया, वाई क्या आ गया, फोर आ गया। बहुत सिंपल है। एक्स लिया गया था, मुझे जल्दी से बता दो, that is number of students in a row. एक रो में कितने बच्चे हैं, नाइन बच्चे हैं। अब नंबर ऑफ रोज कितनी है, टोटल रोज कितनी है, फोर। अब मुझे बता दो टोटल स्टूडेंट्स कितने होंगे, That is 9 into 4, 36 students total हैं। क्या ये क्वेश्चन डिफिकल्ट है बताओ? टेंथ में ये क्वेश्चन डिफिकल्ट बिल्कुल भी नहीं है। ऑप्शनल एक्सरसाइज बस कहने के लिए होती है, मुश्किल है लेकिन है नहीं, स्टेटमेंट समझना है। ऑप्शनल उन्होंने क्या किया, आपको डायरेक्टली एक्स वाई नहीं बताते क्या लेना है, वो पूछ ले नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, तो आपको माइंड लगाना है कि number of students in a one row देखता हूं मैं और फिर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स देखता हूँ, टोटल नंबर ऑफ रोज देखता हूँ, उनको मल्टीप्लाई करके मुझे आंसर मिल जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी बहुत ईजी, ध्यान से समझना। इन ट्राइंगल एबीसी, एक ट्राइंगल है, ठीक है, एबीसी, उसके बारे में कुछ बताया हुआ है। क्या बताया हुआ है कि एंगल सी 3 एंगल बी के इक्वल है, 2 into angle A plus angle B के इक्वल है, ठीक है। वो कह रहे हैं फाइंड द थ्री एंगल्स, मतलब मुझे एंगल ए बताना है, एंगल बी और एंगल सी, मुझे ये तीनों एंगल्स की वैल्यू बतानी है। सुपर इजी है, ध्यान से देखना, ये तीनों इक्वल है, है ना, जैसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का मेथड करते थे वहां पे तीन इक्वेशंस इक्वल होती थी, वैसे ही इक्वल है। मैं इसमें क्या करूंगी, पहले क्या करती हूँ, सेकंड और थर्ड को इक्वल उठा लेती हूँ, मतलब 3 angle B is equals to 2 angle A plus angle B, ये तीनों इक्वल हैं नो डाउट, लेकिन पहले मैंने इसको इक्वल उठा लिया, दो दो को उठाना होता है ना, पहले मैंने सेकंड और थर्ड को इक्वल उठा लिया। यहाँ से 3 angle B is equals to 2 angle A plus 2 angle B हो गया। अब ये 2 इधर आके क्या हो जाएगा, minus three B minus two B is equals to two A. बस एंगल लगाते जाना है, बाकी काम तो ए बी वाला ही हो रहा है। यहाँ पे two three angle B minus two angle B, that will be angle B is equals to 2 angle A. क्या आएगा आंसर, यहाँ पे 0 2 angle A minus angle B, मतलब 2 angle A minus angle B equal to 0। This is the first equation. आप x इक्वल टू वाई लिखो, y इक्वल टू x, एक ही बात होती है, तो 0 इक्वल टू दिस लिखो या दिस इक्वल टू 0, एक ही बात है। ये मेरी फर्स्ट इक्वेशन बन गई, इसमें कोई दिक्कत है तो बताओ, सिंपल सी बन गई। अब उठाते हैं सेकंड, आप फर्स्ट और सेकंड को उठाते हैं, angle C is equals to 3 angle B, right. यहाँ पे तो कुछ बात नहीं बनी ना, मुझे तो इक्वेशन ए बी में चाहिए होती है, ये क्या आ रहा है, सी आ रहा है, कोई बात नहीं बन रही। मैं क्या करूंगी, मुझे पता है ये ट्रायंगल है और ट्रायंगल में सम ऑफ एंगल क्या होता है 180 डिग्री, जल्दी से बता दो, है ना, ये sum of angles of triangle is 180 degree, तो angle A plus B plus C 180 degree होगा। एंगल ए की जगह कुछ नहीं, ए ही आएगा, बी की जगह भी बी आएगा, सी की जगह क्या डालेंगे, 3 एंगल बी, क्योंकि मुझे इक्वेशन ए और बी में चाहिए, सी में नहीं चाहिए, तो सी की जगह मैंने 3 एंगल बी का यूज कर लिया, is equals to 180 degree. First two को यूज करके, सॉरी सेकंड और थर्ड को यूज करके तो डायरेक्टली इक्वेशन मिल गई, फर्स्ट टू से कुछ नहीं मिल रहा था, फिर मैंने ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगा दी कि sum of angle of triangle 180 होता है। अब यहाँ से angle A plus 4 angle B कितना है, that is 180 degree. This is the equation number second. इसमें कोई दिक्कत, ये मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकंड, जिसको मुझे सॉल्व करना है। क्लियर हुई क्वेश्चन? सुपर इजी है अगर आप ध्यान से आराम से चीजों को समझो और प्रैक्टिस करो। क्लास लगाने के बाद खुद भी एक बार क्वेश्चंस करके देखा करो, बहुत अच्छे से आपके माइंड में अच्छे से क्वेश्चंस के जो कंसेप्ट है बैठ जाएंगे। करें फिर स्टार्ट। अब इनको सॉल्व करते हैं, बहुत ईजी है। क्या है, 2 angle A minus angle B 0 था और angle A plus 4 angle B कितना था, 180 डिग्री, यही था। अब इनको सॉल्व करते हैं, कोफिशिएंट सेम बनाते हैं। यहाँ पे क्या है 1, यहाँ पे कोफिशिएंट क्या है 4 है, इसको 4 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको 1 से कर देते हैं। आप एंगल ए के कोफिशिएंट को भी सेम बना सकते हो, तो कोई दिक्कत नहीं है, जिसको मर्जी बनाओ। अब आगे देखो, that will be 8 angle A minus 4, that is 4 angle B equal to 0। आगे angle A plus 4 angle B is equals to 180। कुछ नहीं, जैसे आप ए बी के साथ डील करते हो वो बस एंगल आ गया साथ में, कुछ भी नहीं। ये प्लस माइनस क्या हो जाएंगे cancel, 9 angle A is equals to 180, angle A क्या आएगा 180 upon 9, that will be 20। मतलब एंगल ए कितना आ गया 20 आ गया। बहुत सिंपल सा, किसी एक इक्वेशन में डाल दो, फर्स्ट में डाल देते हैं 2 angle A minus angle B 0 था ना, यही डाल दो angle A, that will be 40 minus angle B 0। Angle B की वैल्यू क्या बन गई 40 बन गई, बहुत सिंपली है ना। अब निकालते हैं एंगल सी। अब आपको पता है, यहाँ से देखो ध्यान से, एंगल सी क्या था 3 एंगल बी के, जब हमने फर्स्ट और सेकंड कंसीडर किया था। एंगल बी डाल दो, दैट इज 40, यहाँ पे एंगल सी की वैल्यू क्या आ जाएगी 120 डिग्री। तो आप देख सकते हो एंगल ए क्या आया 20 डिग्री, एंगल बी क्या आया 40 डिग्री एंड एंगल सी 120। यही तीनों तो निकालने थे। Super duper easy question, clear है ये चीज। तो लास्ट सेकंड और थर्ड से तो एक इक्वेशन मिल गई थी, फर्स्ट और सेकंड वाले से इक्वेशन नहीं मिली थी, इन दोनों से इक्वेशन नहीं मिली थी। हमने सम ऑफ एंगल 180 डिग्री होता है, इससे हमने सेकंड इक्वेशन निकाल ली। सेकंड इक्वेशन निकालने से हमें दो इक्वेशन को सॉल्व किया, आंसर मिल गया। क्लियर है? सुपर डुपर इजी क्वेश्चन है, जस्ट आपको क्या करना है, स्टेटमेंट्स को समझना है। आप क्लास में क्वेश्चन साथ साथ किए तो बहुत अच्छी बात है, उसके बाद क्लास के बाद भी शाम को थोड़ी देर बैठ के इन क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लेना, खुद से स्टेटमेंट देख के देखो आपसे इक्वेशंस बन रही हैं, इक्वेशंस की प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। अब अगली चीज देखो, सेवंथ क्वेश्चन है इसी एक्सरसाइज में, ये आपने ट्राई करना है, ये आपका होमवर्क है, मैं कल करवाऊंगी, पर आप देखो आपको कितने अच्छे से elimination method, substitution method, किसी भी एक मेथड से कर सकते हो, कितने अच्छे से आपको मेथड्स आए कि आप ये 5 पार्ट्स कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे। कल की क्लास में जब आप आओगे, आपने खुद एक बार ट्राई किया होगा तो आपके क्वेश्चंस फटाफट आपको समझ आएंगे और अपनी मिस्टेक्स भी ढूंढ पाओगे कि मेरा ये आंसर क्यों नहीं बन रहा था। क्लियर है ये बात? I hope you like this video. If you like this video do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.